हेलो गाइज वेलकम टो अने दर वीडियो आप स्टॉक मार्केट फेंडिस नाट को फार्मा लिमिटेट की ओर से मार्च क्वार्टर की फिनांसल रिजल्ट पेस हो चुका है स्टैंडल ओन कॉंसलीडेटटेड दोनों रिजल्सा होच हो चुका है क्वार्टरेंड और हो फिनांसल रियू हों रेंडिक का आज इस वीडियो में कवर मिल्यान्श में पहले क्वंसलीडेटेड तो करेंगे इंकम 1110 करोड़ का, पिछले quarter में 795.6 करोड़ का, और March 23, quarter में 926.9 करोड़ का इंकम है Quarter on quarter, year on year दुनों में इंक्रेस खिया है, expenses 67.7 करोड़ का, पिछले quarter में 539.3 करोड़ का, और March 23 quarter में 602.5 करोड़ के expense हुआ था quarter on quarter year on year दोनों के expense भे increase किया operating profit 477.6 करोड का पिछले quarter में 256 करोड का ओव March 23 quarter में 234.4 करोड quarter on quarter year on year में increase किया है EPS 21.56 रुपीश का quarter on quarter year on year में इंक्रीश किया है महीं financial year ended में income में 4126.9 करोड का 23 में 2811.7 करोड का income increase है जबकि expense हुआ 2453.4 करोड का 23 में 1949.8 करोड का expense में भी increase है operating profit 1673.5 करोड का 23 में 861.9 करोड का increase देखने को मिला है और net profit 1388.3 करोड का 23 में 715.3 करोड का profit में इंक्रीश किया net profit में भी EPS 77.34 रुपीश का 23 से increase किया तो guys quarter ended हो या financial year ended बहुत ही strong result पेश किया consolidated basis पर segment वाइस pharmaceuticals agrochemicals इन दोनों से revenue generated कर रहा है quarter ended हो या financial year ended increase देखने को मिला है अगर हम stand-alone financial result को cover करे income है 1000.7 करोड का पिछले quarter में 654.8 करोड का March 23 quarter में 798.7 करोड का income था quarter on quarter year on year दोनों में increase किया expenses 568 करोड का पिछले quarter में 431.2 करोड का March 23 quarter 492.3 करोड का expense हुआ था quarter on quarter year on year दोनों में increase किया operating profit 432.5 करोड का पिछले quarter में 223.6 करोड का मार्श 23 क्वार्टर में 306.4 के रोड के expense operating profit था, quarter on quarter, year on year दोनों में increase किया है, net profit 349 के रोड का, पिछले quarter में 192 के रोड का, और मार्श 23 क्वार्टर में 254 के रोड का profit है, quarter on quarter, year on year दोनों में increase किया है, अगर हम EPS की बात करें तो, company का EPS है 19.49 रुपिज का, quarter on quarter, year on year में increase किया है, तो stand-alone हो या consolidated, बहुत strong result पेज़ के, क्योंकि income और profit दोनों increase करता हो, देखने को मिल रहा है, और अगर हम इसके result की बात करें, 440 मिसका result आया था, और 1030 रुपिज पर कंपनी का share close किया, 0.96% का profit दिया है, वन मन्त में, अगर देखा जाए, तो 2.2% का profit है, कंपनी अगर देखा जाए, यहाँ पर एक कंपनी जो 9 में को बहुत बहुत सपोर्ट लिया, तो उसके बाद यहाँ से 6% का profit देखने को बला, 9 में से 27 में ही तक, और 6 मन्त में देखा जाए, तो 33% का profit अभी कंपनी अगर आप इसमें एंटरी करना चाहते हैं, तो थोला वेट कर लिए इसके share को correction होने देजिए, around 985 के आसपस के share को आने देजिए, उसके पाद आप इसमें एंटरी कर सकते हैं, इसमें hold continue कर सकते हैं, तो हम लोग जहें वीडियो कहीं प्रेंट करते हैं, अगर कोई डाउटर कमेंट बॉक्स में पुछे मिलते हैं, एक शोडर में दिलनें, बाई बाई